Audio Jungle. Audio Jungle.
अब Instruction Cycle के बारे में पढ़ेंगे। वैसे ये टॉपिक तो ऊपर वाले टॉपिक पर ही बेस्ड था, उसको अगर सही से समझ गए तो ये आसानी से समझ जाएंगे Instruction Cycle क्या होती है। लेकिन अब देख लेते हैं कि इसमें क्या-क्या प्रोसेस होता है। सबसे पहले एक तरफ इसका एस नंबर लिखा है, उसके बाद स्टेप टू परफॉर्म्ड, ये सारे जो स्टेप होने हैं, how is it done यानी ये कैसे किए जाते हैं, who does it और इसे कौन करता है। Instruction Cycle में देखें तो सबसे पहला स्टेप होता है calculate the address of next instruction to be executed. जो भी इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होना है अब उसके एड्रेस की गणना करना है। उसके बाद में how is it done, ये कैसे होता है। The program counter PC register store the address of next instruction. Next instruction का रजिस्टर प्रोग्राम काउंटर स्टोर करता है और इसे कंट्रोल यूनिट द्वारा किया जाता है। कंट्रोल यूनिट सारे इंस्ट्रक्शन बताता है प्रोग्राम काउंटर को कि ये इंस्ट्रक्शन इसके बाद होगा, ये इसके बाद, ये इसके बाद, मतलब उसको कंट्रोल करता है कि ये इसके बाद होना, ये इसके बाद में, इसका समय ये है, इसका समय ये है। तो प्रोग्राम काउंटर उन इंस्ट्रक्शन के ट्रैक रिकॉर्ड को स्टोर कर लेता है कि हाँ इसके बाद अब ये करवाएंगे, फिर ये करवाएंगे, फिर ये करवाएंगे। तो ऐसे होता है। मतलब ये काम किसका है, कंट्रोल यूनिट का काम है। कंट्रोल यूनिट इनसे करवाता है, प्रोग्राम काउंटर उसके ट्रैक रिकॉर्ड को स्टोर करता है। आप इधर इस Instruction Cycle को भी देखते चलिए, क्योंकि इसको देखते जाएंगे और इधर पढ़ते जाएंगे। लिखा है सबसे पहले calculate the address of next instruction, यही पहले वाला टॉपिक जो अभी बताया, ये सबसे पहले यहाँ से Start होता है और उसके बाद में फेच इंस्ट्रक्शन होता है। एम ए आर रजिस्टर यानी मेमोरी एड्रेस रजिस्टर द्वारा उस इंस्ट्रक्शन को फेच किया जाता है और फिर इंस्ट्रक्शन को डिकोड किया जाता है जो इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में होता है। लेकिन उससे पहले मेमोरी बफर रजिस्टर में मेमोरी एड्रेस रजिस्टर के फेच करने के बाद वो वैल्यू लाई जाती हैं। उसके बाद में फिर मेमोरी बफर रजिस्टर उन सबको इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में देता है जो डिकोड करता है वैल्यूज़ को कि अब इन इंस्ट्रक्शन को क्या करना है। यही दूसरे नंबर पर बताया हुआ है। अब क्या करना है, get the instruction in CPU register, instruction को सीपीयू रजिस्टर में लाया जाए। तो ये स्टेप करने के लिए कैसे होता है, the memory is accessed and desired instruction in brought to instruction register in CPU. CPU में जो इंस्ट्रक्शन रजिस्टर है उसमें इन वैल्यूज़ को लाता है। ये इन रजिस्टर्स के द्वारा किया जाता है जो प्रोग्राम काउंटर ट्रैक रिकॉर्ड को बताता रहता है कि इसके बाद ये करना है। और तीसरे नंबर वाला, अब डिकोड द इंस्ट्रक्शन, ये इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में होता है जो तीसरे नंबर वाला बताया है। अभी इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में क्या होता है, डिकोड होता है। The control unit issues necessary control signals, ये कंट्रोल यूनिट के द्वारा होता है। डिकोड करने का कार्य कंट्रोल यूनिट द्वारा इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में होता है। उसके बाद चौथे नंबर पर है evaluate the operand address. Operands का एड्रेस अब जानना है कि कौन कहाँ पर हैं। जो इंस्ट्रक्शन आए हैं अब उनमें जो ऑपरेंड्स हैं उनका एड्रेस जानना है कि कौन कहाँ पर है। अब उनके एड्रेस से उन डाटा को फेच करके एक्यूमुलेटर रजिस्टर में लाना है। उसके लिए क्या करना पड़ेगा? Evaluate the addressing based on the addressing mode specified. अब उसमें डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कैसे जाना है, सीपीयू को उस एड्रेस तक कैसे पहुंचना है, वो सारी चीज़ें अभी मैं बता चुका हूं कि कैसे पहुंचेंगे, कैसे क्या होगा, कैसे वहां से डाटा को लाया जाता है, उस चीज़ के बारे में अभी बता चुका हूँ। और ये कौन करता है? CPU under the control unit, control unit के द्वारा करता है। मैंने बताया ही कि सारे कंट्रोल कार्य, कंट्रोल करने का सारा सिस्टम कंट्रोल यूनिट ही करता है, सारे रजिस्टर्स को कंट्रोल सिग्नल्स भेजता है। अब उसके बाद पांचवें स्टेप पर है फेच द ऑपरेंड. अभी तक तो इंस्ट्रक्शन को ढूंढा था, अब ऑपरेंड्स को ढूंढेंगे। माना ऑपरेंड मिल गया, अब अगर और भी ऑपरेंड हैं तो उनको अब ढूंढा जाएगा, और अगर नहीं है तो परफॉर्म कैलकुलेशन, ये नेक्स्ट स्टेप जो A L U C U के द्वारा होता है। ये छठे नंबर वाला instruction, the A L U does evaluation of arithmetic और लॉजिक इंस्ट्रक्शन और ट्रांसफर द और the transfer of control operations. Control signals के द्वारा A L U arithmetic logic operation वहाँ पर करता है, उसके बाद में फिर उनका रिजल्ट्स देता है। और लास्ट स्टेप क्या है? Store the result in memory. Memory में रिजल्ट्स को स्टोर करना है। The value is return to desired memory location. Memory location में, इच्छित मेमोरी लोकेशन में उस वैल्यू को स्टोर करने पर। और ये कौन करता है? मेमोरी राइट ऑपरेशन के द्वारा होता है। और ये लास्ट स्टेप पर है इस प्रोग्राम एग्जीक्यूशन कंप्लीट। अगर प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन कंप्लीट हुआ फिर लोड अनदर प्रोग्राम, फिर दूसरे प्रोग्राम पर जाओ, और अगर नहीं कंप्लीट हुआ तो फिर दूसरे स्टेप पर जाओ। Calculate the address of next instruction, जो ऐड बी है, इस बुक में ऐड बी नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है, उसको भी एग्जीक्यूट करना है ऐसे ही। और ये सारे पॉइंट्स आप इसके बाद में पढ़ लेना और आपका ये Instruction Cycle कंप्लीट हो गया। अब Interrupts के बारे में जानते हैं। The term interrupts is an exceptional event that causes CPU to temporarily transfer its control from, from currently executing program to a different program which provides service to the exceptional event. Interrupt देखा जाए तो यह एक एक्सेप्शनल घटना है जिसके कारण सीपीयू अस्थायी रूप से अपने नियंत्रण को वर्तमान में निष्पादित प्रोग्राम, यानी जो वर्तमान में एग्जीक्यूट हो रहा होगा प्रोग्राम, उस प्रोग्राम से एक अलग प्रोग्राम में स्थानांतरित करता है जो एक्सेप्शनल घटना के लिए सेवाएं प्रदान करता है, यानी Interrupts के लिए सेवाएं प्रदान करता है। और जो प्रोग्राम उस समय एग्जीक्यूट हो रहा होगा उसको कुछ समय के लिए रोक देता है। Interrupts का कार्य करने के बाद में उस प्रोग्राम को दोबारा चालू कर देता है। लेकिन जो Interrupts आए हैं, यानी जो प्रोग्राम एग्जीक्यूट होने के लिए अलग से आए हैं, अगर वह ज़रूरी है तो उनको सबसे पहले करेगा, उसके बाद में जो उसका प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो रहा होगा उसको फिर एग्जीक्यूट करना Start करेगा। इसका उदाहरण एक लेते हैं, जैसे अगर आप कोई किताब पढ़ रहे हैं तो उसमें आपको कोई वर्ड समझ में नहीं आया, ठीक है, और उस वर्ड के बारे में उस किताब में भी नहीं लिखा है, और सबके बारे में लिखा है लेकिन उस वर्ड के बारे में नहीं लिखा है, और आप किताब को पढ़ना चाह रहे हैं, किताब को लगातार पढ़ना चाह रहे हैं, लेकिन अगर आपको लगता है कि यह वर्ड मुझे समझना ज़रूरी है तो आप उस वर्ड के बारे में सबसे पहले समझने के लिए काम करेंगे। तो आप सबसे पहले उस वर्ड को समझने के लिए स्टडी करेंगे, उसके बाद में फिर जो आप स्टडी कर रहे होंगे उसको फिर वहीं से स्टडी करना स्टार्ट करेंगे। ये काम होता है Interrupts का, यानी ये जो प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो रहे होते हैं उनको कुछ समय के लिए रोक देता है और Interrupts के प्रोग्राम एग्जीक्यूट होने के बाद में फिर वापस उसी एग्जीक्यूशन को स्टार्ट करता है। अब इसके प्रकार देख लेते हैं कि कब कब Interrupts आ सकते हैं। एक तरफ इंटरप्ट की कंडीशन लिखी है और एक तरफ अकरेंस ऑफ इवेंट, यानी इंटरप्ट कैसे हो सकता है इसके बारे में। Interrupt are generated by executing program itself, also called traps. Computer के द्वारा खुद ही अगर एक तरफ प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो रहा है, अगर उसे दूसरा प्रोग्राम एग्जीक्यूट करने की ज़रूरत पड़ी तो अगर वो खुद ही Interrupts पैदा करता है। पहली कंडीशन है Interrupts यानी व्यवधान अगर कंप्यूटर के द्वारा खुद पैदा किए जाते हैं, इस कंडीशन को ट्रैप्स भी बोलते हैं। ये कब हो सकते हैं? किसी नंबर को जब जीरो से भाग किया जाए, the number exceeds the maximum allowed, अगर मैक्सिमम लिमिट से ज़्यादा नंबर हो चुके हैं। Attempt of executing an illegal privilege, attempt of executing an illegal privileged instruction, instruction के इलीगल अटैम्प्ट पर हो सकता है। Trying to reference memory location other than allowed for that program, स्मृति स्थान को संदर्भित करने का प्रयास करना, यानी स्टोरेज को संदर्भित करना, उस प्रोग्राम के अलावा मेमोरी लोकेशन में कोई अन्य प्रोग्राम ढूंढना। दूसरी कंडीशन है interrupt generated by clock in the processor. इसमें है generally used on expiry of time allocated for a program in multi programming operating systems. अगर प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन का टाइम ओवर हो चुका है फिर भी उसके लिए प्रोग्रामिंग की जा रही है तो उस चीज़ के कारण व्यवधान उत्पन्न होगा, यानी इंटरप्ट आएगा। Interrupt generated by I O devices and their interfaces, input output devices के द्वारा इंटरप्ट जनरेट करना। Request of starting an input output operation, कोई भी इनपुट आउटपुट जैसे कीबोर्ड से अगर हम कुछ लिख रहे हैं,
जैसे पाँच प्लस दो लिखा और ये इंस्ट्रक्शन अब सीपीयू में जाएंगे। यही इंस्ट्रक्शन इंटरप्ट हैं जब कोई दूसरा प्रोग्राम चल रहा हो।
Normal completion of input output operation, कोई भी इनपुट आउटपुट डिवाइस का नॉर्मल कार्य कंप्लीट करना, जैसे अभी बताया। Occurrence of an error in input output operations, अगर इनपुट आउटपुट डिवाइसेस में कोई एरर आ जाती है तो भी इंटरप्ट आ जाते हैं। इंटरप्ट ऑन हार्डवेयर फेलियर, अगर पावर बंद हो जाता है तब भी इंटरप्ट आ जाता है। मेमोरी पैरिटी एरर, मेमोरी अगर फुल हो जाती है तब भी इंटरप्ट आ जाता है। तो ऐसे बहुत सारे इंटरप्ट हैं, कुछ यूज़फुल हैं कुछ अनयूज़फुल हैं।
इसके यूजफुलनेस यानी एडवांसेस, जैसे this is so fact that almost all the external devices are slower than the processor, therefore in a typical system a processor has to continually test whether an input value has arrived or a printout has been completed, in turn wasting a lot of time. यह इस तथ्य के लिए है कि लगभग सभी बाहरी उपकरण प्रोसेसर की तुलना में धीमे होते हैं, इसीलिए एक विशिष्ट प्रणाली में एक प्रोसेसर को लगातार परीक्षण करना पड़ता है, यानी लगातार प्रोसेस करना पड़ता है। प्रोसेसर की स्पीड बहुत फास्ट होती है, लेकिन इनपुट आउटपुट डिवाइसेस की स्पीड उतनी फास्ट नहीं होती है। प्रोसेसर बहुत सारे इंस्ट्रक्शन एक ही बार में कर सकता है, लेकिन इनपुट आउटपुट डिवाइसेस की स्पीड इतनी फास्ट नहीं है, तो वो इनपुट आउटपुट डिवाइस को भी हैंडल कर लेता है उसी समय, और उसी समय और दूसरे प्रोसेस भी कर लेता है, इसलिए हमारा टाइम बच जाता है। ये सब आप पढ़ लेना। लेकिन सीपीयू को ये पता कैसे चलेगा कि इंटरप्ट आए हैं या फिर इंटरप्ट सिग्नल कहीं से उत्पन्न हुए हैं, जैसे माउस से, कीबोर्ड से, इन बाहरी उपकरणों से, जिससे वो इन प्रोग्राम्स को एग्जीक्यूट करे। यानी जब हम माउस का पॉइंटर हिलाएं तो उसका प्रोसेस होके वो मॉनिटर पर पॉइंटर को दिखाए, ये भी इंटरप्ट है। तो ऐसे इंटरप्ट को पहचानेगा कैसे? ये रजिस्टर्स के द्वारा होता है। रजिस्टर्स तो अभी बताए थे बहुत सारे रजिस्टर्स, वैसे ही ये भी रजिस्टर्स के द्वारा ही होता है। जैसे मेमोरी एड्रेस रजिस्टर है तो वो एड्रेस पहचानता है कि मेमोरी में क्या कहाँ है, वैसे ही ये डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन का एड्रेस पहचानते हैं, जो सीपीयू को बताते हैं कि ये इंटरप्ट हुआ है और इसका प्रोसेस पहले करना है। First the condition is to be checked as to why the interrupt has occurred. सबसे पहले तो ये कंडीशन चेक होगी कि इंटरप्ट क्यों हुआ है। That includes not only the device but also why that device has read the interrupt. जो इस बात तक सीमित नहीं है कि किस डिवाइस ने इंटरप्ट सिग्नल को भेजा है, बल्कि इससे भी मतलब है कि वह क्यों भेजा है। Once the interrupt condition is determined, the necessary program called ISR interrupt service routines must be included such that the CPU can resume further operations. एक बार इंटरप्ट की कंडीशन पहचानने के बाद नेसेसरी प्रोग्राम, जो आवश्यक प्रोग्राम होता है कॉल्ड आईएसआर यानी इंटरप्ट सर्विस रूटीन को एग्जीक्यूट किया जाता है such that the program CPU can resume. उस समय जो ऑपरेशंस हो रहे होते हैं उन सबको सीपीयू बंद कर देता है, उन सब प्रोग्राम को सीपीयू कुछ देर के लिए रोक देता है। इसका एग्जाम्पल भी आप नीचे देख सकते हैं, ये लिखा है, और ये सब पीडीएफ में भी देख लेना। अब इंटरप्ट को एग्जीक्यूट करने का प्रोसेस क्या है उसको देख लेते हैं। The CPU must find out the source of interrupt. सबसे पहले सीपीयू फाइंड आउट करता है इंटरप्ट का source, as this will determine, जिससे वह पहचान पाए कि कौन सा इंटरप्ट सर्विस रूटीन एग्जीक्यूट होना है। उसके बाद the CPU then acquires the address of the interrupt service routine which are stored in the memory in general. सामान्यतया सीपीयू इंटरप्ट सर्विस रूटीन का पता प्राप्त कर लेता है जो मेमोरी में सामान्य रूप से संग्रहित होते हैं। What happens to the program the CPU was executing before the interrupt? इस क्वेश्चन का आंसर है, प्रोग्राम को कुछ समय के लिए रोक दिया जाएगा जब तक Interrupts का एग्जीक्यूशन खत्म नहीं हो जाता है। उसके बाद में फिर से प्रोग्राम को उसी अवस्था से Start किया जाएगा जो पहले भी बताया गया। थोड़ा रोक कर ये भी पढ़ लो इसके आगे का। Finally the CPU execute the interrupt service routine till the completion of the routine. Interrupt का एग्जीक्यूशन अंततः सीपीयू कर लेता है। उसके बाद में a return statement mark the end of this routine. जो रिटर्न स्टेटमेंट होती है वो इस ओर इशारा करती है कि Interrupts का एग्जीक्यूशन पूरा हो चुका है। Finally the CPU executes the interrupt service routine till the completion of the routine. सबसे पहले सीपीयू एक कार्य करता है जो Interrupts को पहचानने के लिए होता है कि किस डिवाइस, इनपुट, आउटपुट, मेमोरी कहाँ पर Interrupts हुआ है। तो इसके लिए सबसे पहले एक अपना रूटीन जारी करता है और जब वह रूटीन पूरा हो जाता है, a return statement marks the end of this routine. तो रिटर्न स्टेटमेंट आती है जो मार्क करती है इस रूटीन के एंड होने पर। After that the control is passed back to interrupted program. इसके बाद जो इंटरप्टेड प्रोग्राम है, यानी जो प्रोग्राम थोड़ी देर के लिए रोक दिया गया था Interrupts आने के कारण, उसका एग्जीक्यूशन फिर से Start कर दिया जाता है। अब इस instruction cycle with interrupt cycle को देख लेते हैं। तो ये प्रोसेसिंग स्टेप है। सबसे पहले ऊपर से स्टोर रिजल्ट तक का सारा Instruction Cycle का ही प्रोसेस दिया है जो अभी हमने बताया था, तो ये तो आप जानते ही हैं। तो अब यहाँ से क्या होता है, इंटरप्ट कैसे आता है इसमें। तो सबसे पहले कैलकुलेशन होने के बाद स्टोर रिजल्ट की बारी आती है, जिसे बीच में कहीं इंटरप्ट आया तो इसमें चेक करता है क्या इंटरप्ट है, अगर है तो इंटरप्ट का प्रोसेस करना है। अगर प्रोग्राम कंप्लीट हुआ है तो फिर दूसरे प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करना है, और अगर प्रोग्राम नहीं कंप्लीट हुआ है, दूसरा इंस्ट्रक्शन अभी कंप्लीट होना है, तो फिर से हो जाएगा प्रोसेसिंग स्टेप पर, calculate address of next instruction पे फिर से ये प्रोसेस होगा। और अगर इंटरप्ट आता है तो सबसे पहले इंटरप्ट का चेक करेगा कि इंटरप्ट आया कि नहीं। उसके बाद इंटरप्ट का प्रोसेस होने के बाद भी ये चेक करेगा कि क्या इंटरप्ट कंप्लीट हो चुका है। अगर हो चुका है तो तो ठीक, अगर नहीं हुआ है तो जैसे ये Instruction Cycle प्रोसेस होती है तो वैसे ही इंटरप्ट भी तो एक इंस्ट्रक्शन ही है ना, तो वो भी ऐसे ही प्रोसेस होंगे इस जगह पर जो इतना लिखा है, लेकिन ये प्रोसेस उतना ही है। अगर इंटरप्ट कंप्लीट हो चुका है तो प्रोग्राम पर वापस चला जाएगा। इसमें आप नीचे लिखा हुआ स्टेटमेंट पढ़ सकते हैं, if I S R is over start the interrupted program again. अगर आई एस आर प्रोग्राम यानी इंटरप्ट पूरा हो चुका है तो फिर जंप करना है कहाँ पर, जो प्रोग्राम पहले स्टॉप कर दिया था उस पर। और अगर वो भी प्रोग्राम पूरा हो चुका था तो if program is over then jump to other program, तो फिर दूसरा प्रोग्राम करने में लग जाओ। ये भी आप तीन चार पॉइंट पढ़ लेना इनके बारे में। अभी वीडियो स्टॉप कर लो और थोड़ी देर के लिए इसको फिर पढ़ लो।